नैनी रिट्रीट के अवैद निर्मान का हुआ था ध्वस्तिकरण का आदेश उल्टे उस पर बन गई लंबी चोड़ी पार्किंग करमाती अधिकारियों की शेह पर खत्म होता नैनी ताल नैनी ताल जहां उत्राखंड का हाई कोट स्थापित है और जिसमें न्याय करने के लिए न्याय मूर्टियां स्थापित है नैनी ताल जहां कुमाओ परिछेत्र के आयुक्त का कारियाले है और वर्तमान में जिस पर फैसला ओन दा स्पॉट करने वाले IAS दीपक रावत विराजमान है नैनी ताल जहां जिलाधिकारी का कार्यालय है और वर्तमान में नियाई प्रिये निस्पक्ष इमानदार IAS धिराज सिंग गर्बियाल जिलाधिकारी के तौर पर सेवाएं दे रहे हैं नैनी ताल जहां कुमाओ के सबसे बड़े पुलिस अधिकारी पुलिस महानिरिक्षक का कार्यालय है जिसमें निस्पक्ष कर्मट इमानदार I.G. मिलेश आनन भर्णे जनता को नियाई दिल्वाने के लिए वचन बद्ध हैं नैनी ताल जहां वरिष्ट पुलिस अधिक्षक का कार्यालय है जिसमें तेज तर्रार कर्मट अभिनव SSP पंकजभट सुशोभित हैं इसके अलावा जील विकास प्राधिकरण की लंबी चौड़ी टीम जो नैनी ताल और ग्रीन बेल्ट में अवैद निर्मान पर रोक लगाने के लिए स्थाफित हैं इतना ही नहीं हजारों की संख्या में सरकारी अधिकारी, राजनेता, विधायग और नैनी ताल से प्यार करने वाली जंता सभी मौझूद हैं फिर भी नैनी ताल में अवैद निर्मान रुकने का नाम नहीं दे रहा है यहां अवैद पार्किंग तो बनी ही, साथ ही साथ अवैद पार्किंग के ठिक बगल में भारी भरकम जेनरेटर भी रखा गया है और इस जेनरेटर के लिए भी लोहे की चाट दिवारी खड़ी कर दी गई है, जिससे इस पहाड़ी पर भारी दबाओ बन रहा है जबकि नैनिताल में अवैद निर्मार पर हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक रोक लगा चुका है फिर भी यह समझ नहीं आता कि आखिन नैनिताल जैसे समवेदन शील छेतर में कोर्ट के आदेशों का पालन क्यों नहीं हो पाता नैनिताल में आला अधिकारियों का जमावड़ा है लेकिन अवैद निर्मार मामले में सभी चुप्पी साथ लेते हैं कुछ तो मीडिया से बात तक नहीं करते हैं कुछ अधिकारी मामला संग्यान में नहीं है कहकर टाल देते हैं कुछ निहाइती इमानदार अधिकारी कहते हैं कि मामला भी संग्यान में आया है कारवाही करेंगे जैसे कि नैनिताल और प्रकर्टी पर एहसान कर रहे हो। मोटी मोटी पगार और सभी तरह की सरकारी सुविधाओं को लेने वाले नैनिताल के अधिकारियों की नाक के नीचे महच कुछी मीटर दूर सीर किया हुआ अवैद निर्मार्ट ध्वस्त करने की बज़ाएं पूरा हो जाता है। आखिर वो कौन सी घुटी है जिसे पीने के अधिकारी कुदासीन हो जाते हैं। कुछ अधिकारी नैनिताल को बाहत से खुबसूरत बनाने में लगे हुए हैं। अच्छी बात है। लेकिन अवैद निर्मार्ट को रोकने में पूरी तरह से विफल साबित हुए। क्या एक वरिस्ट अधिकारी को इतनी भी समझ नहीं कि जब भारी भरकम अवैद निर्मार्ट के चलते नैनिताल ही खत्म हो जाएगा तो सरकारी खर्चे पर की गई सुन्दर्ता का क्या मोल होगा। कुछ आला अधिकारी तो छपास रोक से ही ग्रसित हैं जिन्हें सोशल मीडिया में हीरो बनने का बेहत चौक है और उनका ज्य लगाया होता तो शायद वास्तों में वो जन्ता के हीरो बन जातें। भरकम अवैद निर्मार करके पार्किंग बना दी जाती है। भरकम निर्मार कारी और योजनाओं की भीर चरते आज हम सब जोशी मठ को देख रहे हैं। एक एतिहासिक शहर इतिहास के पन्नों में दफन होने जा रहा है। जोशी मठ ही नहीं बलकि उत्रखन के कई पहाड़ी इलाकों में धीरे धीरे अतिक्रमन, भारे निर्मार कारी, जंगलों के कटान कर कंक्रीट का शहर बना दिया गया है। नैनिताल भी इसी तरह इंसानी लालच की भेट चड़ता जा रहा है। नैनिताल वासी खामोशी के साथ नैनिताल को खत्म होते देख रहे हैं। नैनिताल जहां सभी बड़े कारियाला इस्थापित हैं। वहां ग्रीन बेल्ट में अवैद निर्मार पर सुप्रीम कोर्ट तक के आदेशों की जम कर धज्यां उड़ाई जा रही हैं। आज नैनिताल के अस्थित्व को अवैद निर्मार के चलते खत्रा पैदा हो गया है। जिसके दोशी नैनिताल के वो लालची लोग हैं जो व्यक्तिकत लालच के चलते अवैद निर्मार करते हैं। और उससे भ झाल, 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 झाल